बेटी खाला और अम्मा को लेकर वो मौधा चली गई है। इसके ऊपर तरह तरह की बातें हो रही हैं। जो तरह तरह की बातें हो रही हैं वो एक अलग बात है। मैं आज पूरा का पूरा जो मौधा गैंग है इसका सच सामने लाने की कोशिश करूँगा, तो बने रहिएगा इस video में। Aaj ki charchaa में आपका स्वागत है। जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं बेल आइकन दबा दें, क्योंकि बेल आइकन दबाने से आपको आने वाली video की सूचना तुरंत मिल जाएगी। और साथ साथ कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आपका कमेंट का हमें इंतज़ार रहता है और आपके हर एक कमेंट को हम पढ़ते हैं और उसके बाद में उस पर जवाब देते हैं। चलिए बात करते हैं आज के टॉपिक पर। बेटी खाला और अम्मा जो है दोनों मौधा चली गई हैं उसके साथ में। तो सब लोग बात कर रहे हैं, वो ये बात कर रहे हैं कि बेटी खाला को कम से कम यहाँ रहना चाहिए था अपने बच्चों के साथ में, कम से कम एक ईद मनाने के लिए, क्योंकि वहाँ पर तो उनका कोई है नहीं है और हस्बैंड जो है उनके सऊदी अरबिया में, तो वो वहाँ पर जाके वो करेंगे क्या, यानी कि वो चार दीवारी और उसमें वो अकेली। अब देखिए बात क्या है कि इन सब का जो बिहेवियर है वो बहुत ही एबनॉर्मल बिहेवियर है, वो नॉर्मल बिहेवियर हो ही नहीं सकता। अब मैं एक एक करके सबके ऊपर बात करूंगा। यहाँ पर देखिए, पहले जब बात बेटी खाला की चली तो बेटी खाला की बात करते हैं। बेटी खाला ने अपने बच्चों को बहुत, जो बचपन में मतलब वो छोटे थे, एक दो साल का एक छः साल का, तभी उनको यहाँ पर शिफ्ट कर दिया, यानी कि उनको लाया गया यहाँ पर इसलिए कि वो पढ़ेंगे यहाँ पर। लेकिन जैसे ही आप छोटे बच्चों को कहीं और शिफ्ट कर देते हैं और उनका लालन पालन सारा का सारा दूसरे घर में होता है, तो वो क्या होता है, अपने पेरेंट्स से थोड़े से दूर चले जाते हैं। ये बट ऑब्वियस है, ये होता है ऐसा। और क्योंकि आप क्या है, माँ बाप के पास में सिर्फ और सिर्फ कुछ कुछ दिन के लिए रहते हैं जबकि वो आते हैं। और यहाँ तो ये चलन भी नहीं है ना कि बच्चों को वहाँ भेजा जाए, ये कह के भेजा जाए कि तुम्हें अपने घर जाना है, तो ये अपने घर वाली बात तो यहाँ पे इनसे बच्चों से कोई करता ही नहीं है। तो बच्चों के दिमाग में जो घर बसा हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ मुंबई है। उनको ये पता है कि हमारा घर ये वाला है और उस वाले घर को वो अपना घर बिल्कुल नहीं समझते, क्योंकि आज तक उनको ये सब बताया ही नहीं गया, ना ही इस तरह से भेजा गया कि तुम्हारी गर्मियों की छुट्टी होगी तो अब जाओ, जाके अपने घर में रहो, अपनी मम्मी के पास रहो, अपने लोगों से मिलो, अपने गांव को पहचानो, ये सब है ही नहीं। तो यहाँ पर गांव की पहचान, माँ की पहचान, घर की पहचान ये नहीं दी गई, ये बिल्कुल इनसे छुपा ली गई, इनसे हटा ली गई। अब ये एक सामान्य बात ज़रूर है अगर साइकोलॉजी की दृष्टि से देखा जाए, वैसे ये एबनॉर्मल है। एबनॉर्मल यूँ है कि आप किसी बच्चे को उनके माँ बाप, उनके गांव, उनके जगह, उनके रहन सहन, उनके दादा दादी, इन सबसे दूर इस तरह से नहीं कर सकते, ये एक गलत बात है। अब बच्चों की बात करते हैं। बच्चे देखिए इस टाइम टीनेजर्स की एज में हैं और वो हर हालत में फोर्टीन ईयर से ऊपर हैं, यानी फिफ्टीन ईयर से लेकर ये एटीन ईयर के बीच में हैं ये दोनों बच्चे लगभग, और हो सकता है प्लस माइनस आप वन ईयर और लगा लीजिए। तो आप ये बताइए, जब बच्चा इस स्टेज में आ जाता है तो कौन बच्चा ऐसा होता है जो ये नहीं पहचाने कि मेरी माँ कौन है और मेरे फादर कौन है। और जो माँ और बाप के लिए जगह जगह जो इतनी सारी बातें होती हैं, आदर स्कूल में होती हों, कॉलेजों में होती हों, सोशल मीडिया पे होती हों, घर के अंदर होती हों, क्योंकि यहाँ पर भी तो एक जनाब हैं, वो अपने आप में आइडियल हैं, माँ और बाप दोनों के लिए राजा बेटा हैं और उसके अलावा और भी लोग हैं, तो ये तो परंपरा है ही है ही। तो क्या उनको अपनी माँ से बिल्कुल लगाव नहीं है? एकदम ऐसा दिखाई देता है। ये अब मैं जो बात कर रहा हूँ एबनॉर्मल चीज़ की, एबनॉर्मल चीज़ ये है कि इन बच्चों का बिल्कुल भी अपनी माँ के साथ में लगाव बिल्कुल नहीं दिखाई देता। इवन then जब वो जा रही थी वहाँ से तो वो उसको ऐसे सी ऑफ कर रहे थे जैसे कोई घर में कोई गेस्ट आता है और ऐसे ही निकल लेता है। तो वहाँ पर वो जो गिज़ा है उसने तो उठने की भी जहमत नहीं उठाई, और वो जो लड़का है वो बस खड़े खड़े बस ऐसे ही हंस रहा था, मतलब कहीं इमोशन नहीं थे। दूसरी तरफ जब डब्बा जा रही है, अब डब्बा तो शादी हो चुकी है तो अब कोई नई बात तो है नहीं, और फिर ये भी नहीं कि ससुराल में रहने के लिए जा रही है, वो सिर्फ आठ दस दिन के लिए जा रही है। उसके बाद में भी उन्होंने रोने धोने का ड्रामा करके दिखा दिया, क्योंकि इस इस इमोशन से क्या है, लोग टच होते हैं और टच होते हैं तो व्यूज़ आते हैं। तो वो जो पड़ोसी लोग हैं वो सब इतने भोले भाले हैं और वो अकल मतलब क्या कहें वो लगाते नहीं हैं बिल्कुल भी, और इन चीज़ों में फिर भी आ जाते हैं। दस दिन के जाने वाले कहीं ऐसे इस तरह से रोते हैं। जब भोपाल गई थी वो भी अकेली गई थी तो खुद नहीं रोई थी, खुद हंसी हंसी कह रही थी नहीं नहीं अम्मी हम चले जाएंगे, हम तो आ जाएंगे, और जबकि वो रो रही थी, लेकिन इसके ऊपर कोई असर नहीं था ऐसा कुछ भी। ऐसा नहीं है कि इमोशन जो है बदलते रहते हैं बदलते रहते हैं, इमोशन तो वही रहते हैं, बल्कि और ज़्यादा पक्के होते चले जाते हैं वक्त के साथ में, रिश्तों के साथ में। तो एक तो ऑकवर्ड चीज़ ये लगती है कि बच्चे बिल्कुल भी अपनी मदर और फादर को बिल्कुल ऐसा समझते ही नहीं कि मदर और फादर हैं। और इन बच्चों को क्या है, अगर ये तो ये हो गया इनका कि इनका झुकाव क्या, चलो जी ठीक है, ये लोग रख रहे हैं, इनको अपने माँ बाप समझते हैं, सब कुछ है, बहुत बढ़िया है। लेकिन यहाँ हो क्या रहा है बच्चों का, बच्चों की ग्रोथ नहीं हो रही है। बच्चे आईक्यू लेवल में देखा जाए तो पहले से मतलब जो नॉर्मल बच्चे होते हैं उनसे भी कम है। मुंबई की एजुकेशन के साथ में जिनको हार्ड डिस्क ना पता हो, जिनको वायरलेस ना पता हो, जिनको कीबोर्ड के बारे में इस तरह की नॉलेज ना हो, जो बर्थ सर्टिफिकेट के बारे में इस तरह से बात करते हो, ऐसा लगता है कि ये बच्चे तो जैसे स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे हैं। मैं स्कूल में पढ़ने वाली बात की ये कह रहा हूँ कि जो फिफ्थ और सिक्स्थ क्लास के बच्चे होते हैं और उनसे नीचे, क्योंकि इस क्लास का बच्चा भी आज की डेट में कंप्यूटर, प्रिंटर और इन सब चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से समझता है कि कलर प्रिंट क्या होते हैं। लेकिन इन लोगों ने सबने ऐसा दिखाया कि जैसे ये सब चीज़ें बिल्कुल जानते ही नहीं हैं। तो ये तो हो गया बच्चों का सामान्य ज्ञान, ये जिसे कहते हैं एजुकेशन का लेवल। अब बात करते हैं पॉजिटिव इन्वॉल्वमेंट की। पॉजिटिव इन्वॉल्वमेंट नहीं है इनका, बल्कि कुल मिला के देखा जाए तो नौकर बना के रखा हुआ है इन्होंने। वो डब्बा जितनी भी अपने काम कराती है वो गिज़ा से कराती है, वो चाहे कैमरा पकड़ने से लेकर उसके जो इंस्टा के जो प्रमोशंस आते हैं उनका डिस्प्ले हो, या फिर फ़ोटोशूट हो, या फिर उसको मेकअप करना हो, या फिर कुछ खाना पीना हो, सब चीज़ों में वो उनको जो साथ में इसलिए लगा कर रखती है। और साथ साथ जो है अगर देखा जाए, अब देखिए बच्चे यहाँ पे क्यों रह गए, इसका एक और भी बड़ा सबसे बड़ा रीज़न क्या है कि अब जो वो जो सितारा बेगम है ना, वो सितारा बेगम से आप ये एक्सपेक्ट करते हो कि वो जाके किचन में खाना बनाएंगी और ये सब करेंगी। ये जो लड़की है, ये लड़की को खाना बनवाया जाता है, लड़की घर का काम करती है, इसीलिए उसको यहाँ पे रखा गया है, इसीलिए कभी भी उस लड़की को यहाँ से भेजते नहीं हैं। और मुंबई जैसी जगह में अगर कोई आप मेड वगैरह लगा लें तो आप उसके नखरे देखिए और उसके पैसे देखिए, तो उसके हिसाब से देखा जाए तो ये जो लड़की मिली हुई है इनको ये ज़्यादा कंफर्टेबल लगती है। यही वजह है कि मौधा गैंग जो है यहाँ पर जमा रहता है। और इनको क्या चाहिए, इनको दो चीज़ें चाहिए। एक तो इनसे काम मिल जाता है, सारा का सारा सारा काम ये लोग करते हैं। आपने देखा होगा जो बेटी खाला है वो कभी भी किचन से बाहर नहीं दिखाई देती, जब देखो तब वो किचन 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 किचन, इनके सारे काम जो है वो किचन के वही करती है, वो चाहे ये ऊपर वाली हो और चाहे ये नीचे वाले हो। यही हालत जो है लड़की और लड़के की कर रखी है। जब मर्जी आप दो बजे उठा के ले जाइए उसको, ढाई बजे उठा के ले जाइए, बारह बजे उठा के ले जाइए, गर्मी में जाके देखो वो किस तरह से वो शूट करा रही है वहाँ पे पार्क के अंदर। इतनी चिलचिलाती गर्मी हो रही है और उस बच्ची को लेके वहाँ पे जाके शूट करा रही है वहाँ पर। तो पूरी तरीके से इन दोनों बच्चों को गुलाम बना के रख दिया अपना, अपने कंटेंट के लिए और अपने यूज़ के लिए। अब बात करते हैं इन दोनों की। अच्छा, अब एक और भी तो है यहाँ पे मौधा गैंग के अंदर, वो जो भोपाल में रहती है, जो सो कॉल्ड अपने जॉइंट फैमिली में रहती है, और जॉइंट फैमिली में रहने की वजह से उसे सारे कल्चर और सब चीज़ें निभानी पड़ती है। पर देखो लेने में वो पीछे नहीं है। जब यहाँ पे इस तरह का मेला लगता है तो वो भी फटाक से यहाँ पे आ जाती है। आप बताइए कौन अपनी इकलौती बच्ची का, इकलौती बच्ची का बर्थडे अपने घर पे नहीं मनाएगा? वो कौन सा बाप होगा? कहने को बहुत वो, वो भी अपने फन्ने खा बनते हैं, पर इज्जत नाम की चीज़ नहीं है, स्वाभिमान नाम की चीज़ नहीं है, ज़मीर नाम की चीज़ नहीं है कि भाई मेरी बच्ची है मेरे घर में बर्थडे मनाएगी। उसका बर्थडे मनाने के लिए उसको यहाँ पे लाया जाता है और उसमें उसका फादर जो है एग्री है। बड़ा अजीब सा लगता है, ऑकवर्ड नहीं लगता बिल्कुल भी। और उसकी माँ भी यहाँ पे पड़ी रहती है और उसके बाद में बैग भर भर के यहाँ से सामान लेके जाती है, बर्तन लेकर जाती है। देखो देखिए तो सही, बर्तन जैसी छोटी चीज़ जो सब जगह मिल जाती है और इतनी कॉस्टली भी नहीं होती, वो बर्तन जैसी चीज़ भी वो यहाँ से लेके जाती है। तब उसका स्वाभिमान ज़मीर उस आदमी का कहाँ चला जाता है। और देखो जब यहाँ पे ईद करनी होती है तब भी ईद के लिए भी वो भाग कर यहाँ पर आती है। इससे पहले भी आपने देखा होगा। तो ये है मौधा गैंग की सच्चाई। उनको सिर्फ और सिर्फ जो है यहाँ पर लेना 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 चाहिए और इनको चाहिए कोई काम वाले, जो कि इनके घर में पूरी तरीके से सारे काम कर सकें और साथ साथ जो व्लॉग्स बनते हैं उनमें प्रॉपर कंटेंट आ सके उनके द्वारा। और ऐसा दिखाते हैं जैसे हम इनको ये दे देते हैं, उनको वो दे देते हैं। ये बताएं ना बताएं, सारे सूट, सारे कपड़े, यहाँ तक कि बैग और बाकी चीज़ें भी आप पिछले और अगले व्लॉग्स में देखेंगे, सारी सारी चीज़ें आपको दिखाई देगी कि इनके यहाँ से दी गई हैं। अगर इनकी बात करें, चलो ठीक है वो सब ये कर रहे हैं, अब इनकी बात करते हैं इब्राहिम्स की, तो इब्राहिम्स क्या कर रहे हैं? ये शोषण नहीं कर रहे क्या? इस तरीके से अपने रिश्तों का हनन नहीं कर रहे? ये रिश्तों की ये इस तरह से मर्यादा रखी जाती हैं, रिश्तों को तार तार कर रहे हैं ये तो उनको एक तरह से नौकर बना के ये सब करके, और वैसे इतने बड़े बड़े यहाँ पे आके टीचिंग देते हैं, प्रीचिंग देते हैं। जो आप प्रीच कर रहे हो, जो टीच कर रहे हो ना, वो अपने आप पर इम्प्लीमेंट भी करो, वरना ये सब बकवास बातें हैं, ढकोसला है, बेकार की बातें हैं। अब देखिए यहाँ तो यूज़ करा ही करा डब्बा ने, अब वहाँ जाके यूज़ करेगी, क्योंकि वहाँ पे उसको घर में रहना बिल्कुल गंवारा नहीं है। वो ससुराल उसको ऐसा लगता है जैसे कैद हो। वो भागती है, कभी वहाँ पे जाएगी, आ, उनके घर पे जाएगी, खाला के घर पे जाएगी, कभी अम्मा के घर पे जाएगी और कभी उन फूफियों के घर पे जाएगी। अच्छा एक बात बताइए, कभी फूफियों का नाम आपने मुंबई आके कभी सुना है उसका? तो इतनी चहेती होगी, अचानक ही ऐसे चहेती होगी फूफियों की। माँ कदर नहीं करती, माँ कभी नाम नहीं लेती, तो बेटी कैसे नाम ले सकती है? वो सिर्फ और सिर्फ उसको ये दिखाना होता है कि व्लॉग में क्या किया, ये तो उसे दिखाना है। तो उसे ये दिखाना है अपने आप में अच्छा बन के कि देखो मैं फूफियों का भी ध्यान रखती हूँ और फूफियों में मेरी जो है ना उनके लिए सब चीज़ें देती हूँ, उनसे प्यार करती हूँ और वो भी मुझसे प्यार करते हैं और आना जाना लगा रहता है। एक बार वहाँ चली गई, फिर दूसरी की चली गई, ये सब करके वो अपना कंटेंट इकट्ठा करती है। डब्बा के नज़र में रिश्ते नहीं हैं, ये कंटेंट हैं, ये उसके व्लॉग के कंटेंट हैं जो नोट छाप रहे हैं। और इस नोट छापने के बाद में भी एक हज़ार रुपये, सिर्फ एक हज़ार रुपये उनको दे रही थी, वो भी वहाँ पे दिखा दिए कि मैं इनको दे रही हूँ। और इतनी बूढ़ी औरत है वो, अस्सी साल से ऊपर हो चुकी है, शर्म करो कुछ। उनको तुम एक हज़ार रुपये दे के अपने रिश्ते दिखा रहे हो, अपने आप को बड़ा दिखाने की कोशिश कर रहे हो, शर्म करो इस बात के लिए। तो डब्बा अगर इतनी चतुर है और इतनी अच्छी है ना, तो जो फूफियों के साथ दिखा रही है, इन सबके साथ सबके साथ दिखा रही है, तो अपनी ननद आ रही है ना उसके साथ दिखा, और साथ साथ दिखा अपनी सास के साथ में, और साथ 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 दिखा अपने ससुर के साथ में। उनको उनको भी अपने व्लॉग्स में लेकर आओ और उनको भी दिखाओ कि वो उनके साथ में तुम्हारा कैसा व्यवहार चल रहा है, वो तुम्हारे लिए क्या कर रहे हैं, तुम उनके लिए क्या कर रहे हो, किस तरह से वो घर के बारे में आप लोग आगे की प्रोग्रेस के बारे में देखते हैं, वो दिखाओ ना अगर हिम्मत है तो। ये मौधा गैंग का सस्ता कंटेंट उसके पास में है, उसको लगातार एक साबुन की तरह घिसती रहती है, घिसती रहती है, घिसती रहती है और इसके व्लॉग दर व्लॉग आते रहते हैं। सभी लोग जो भी व्लॉगर्स हैं अपने घर के लोगों के साथ में दिखाते हैं इसको, अपने घर के लोगों के साथ। असल में असल में ये अपना घर इसको समझती ही नहीं है, ये अपना घर समझती है सिर्फ मुंबई, जहाँ उसकी जो है मम्मी हो, रिज़ा हो, और साथ में वो लड़का हो, ये सारे लोग हों, तो ये सारे लोग के साथ में तो वो अपना परिवार समझती है। यहाँ तो वो अपना परिवार जैसे समझती ही नहीं कि भाई ये मेरा परिवार है, इसके साथ में मुझे अच्छे बुरे हंसी खुशी वो सब चीज़ें दिखानी है, क्या दवाई दारू है, क्या चाहिए, कहाँ पैर में दर्द हो रहा है या कहाँ पे दर्द हो रहा है, कौन से कपड़े चाहिए। अब देखो जो भी है ना, अब वहाँ जाके सस्ते सस्ते कपड़े बिल्कुल छोटे छोटे बाज़ारों से वहाँ पे जाके ख़रीद देगी। ख़ास तौर से अब वो फुप्पियों को लेकर जाएगी कि मैं ईद के लिए उनको कपड़े दिला रही हूँ, सारी फुप्पी और ये जो बाकी जो अब जो लोग बच गए हैं ना, जिनके ये सूट नहीं ला सकी है, ख़ास तौर से वो दोनों छोटी छोटी बच्चियाँ भी हैं, तो उन सब के लिए, और उसकी जो रुखसाना बाजी फलाना ये जो भी हैं, इन सब के लिए अब वो जो है ईद की शॉपिंग करेगी मार्केट ले जाकर कि भाई ये है। तो ये एक तरह से वहाँ एक कंटेंट उसका बनेगा, घर से बाहर रहने का मौका मिलेगा उसको, और साथ साथ अच्छा बनने का मौका मिलेगा कि देखो वो कितना केयर करती है, यहाँ पर आके सबको ईद के कपड़े बना रही है, यही काम करेगी वहाँ पे। और दूसरा काम वहाँ पे जाके जो करने वाली है वो करने वाली है अफ्तार पार्टी, क्योंकि उसने ऑलरेडी जो दो तीन अफ्तार पार्टी ये देख ली कि किस तरह से सोशल मीडिया पे उनका काफ़ी नाम हो रहा है। यास, सितारा यासीन की थी, और उसके अलावा गौहर ने अभी एक पार्टी की थी। गौहर की पार्टी को तो खैर अलग समझ सकते हैं, क्योंकि उसकी जो मदर इन लॉ है उनका 75 बर्थडे था, तो उसमें उन्होंने दोनों काम किए थे, अफ्तार भी किया था और साथ में वो बर्थडे भी सेलिब्रेट किया था। इसके बाद में जो अली गुनी हैं उन्होंने भी एक पार्टी दी है जिसकी भी काफ़ी चर्चा हो रही है, बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने ये पार्टी दी है, इफ्तार पार्टी दी है। तो ये सब चीज़ें अब उसे अपने कंटेंट में चाहिए, तो ये सारे काम अब वो वहाँ पे करने वाली है। चलिए बातें बहुत लंबी हैं, फिर कभी करते हैं। पॉडकास्ट आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। कमेंट ज़रूर कीजिएगा, कमेंट का आपका इंतज़ार रहता है। लोगों का ख्याल रखिए, खुश रहिए। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।